Hello friends, welcome to DC training Pratapgarh, Uttar Pradesh. दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार का कार्मिक विभाग समूह खा एवं गा के पदों पर नियुक्ति हेतु दोस्तों नूतन प्रक्रिया शुरू करने जा रहा है। इस हेतु संबंधित विभागों से राय या अभिमत मांगे गए हैं। दोस्तों, कर्मचारियों की जो कार्यकुशलता होगी वो पाँच मानकों द्वारा निर्धारित होगी। इसके अलावा कार्मिक विभाग ने उत्तर प्रदेश के विभिन्न विभागों के अंतर्गत जो कर्मचारी कार्य कर रहे हैं उनसे पाँच इंडिकेटर्स मांगे हैं। पाँच इंडिकेटर्स तो कार्मिक विभाग ने स्वतः ही निर्धारित कर दिए हैं और ये कहा है कि अपने जो संबंधित विभाग हैं उस विभाग की जो विशिष्टता है उसके तहत आप पाँच जो इंडिकेटर्स हैं वो हमें प्रोवाइड करिए। उसी के माध्यम से ये तय होगा कि उत्तर प्रदेश के विभिन्न विभागों में जो कर्मचारी कार्य कर रहे हैं वो कितने कार्यकुशल हैं। तो दोस्तों आते हैं, देखते हैं कि कार्यकुशलता के पाँच मानक कौन-कौन से हैं और किन मानकों के अधीन कर्मचारियों का मूल्यांकन होगा और उसी मूल्यांकन के आधार पे वो सक्षम और अक्षम दोस्तों कहे जाएँगे। आते हैं दोस्तों, बिना देर किए शुरुआत करते हैं। दोस्तों ये लेटर जारी हुआ है उत्तर प्रदेश शासन कार्मिक अनुभाग दो, इसकी संख्या है दो सौ सत्तावन कार्मिक two oblique two zero two zero Lucknow, दिनांक 26 मई 2020। और दोस्तों ये प्रेषित हुआ है कृषि उत्पादन आयुक्त को, औद्योगिक विकास आयुक्त को, अपर मुख्य सचिव श्रीमती रेणुका कुमार, प्रमुख सचिव वित्त, राजस्व, ग्राम विकास, सिंचाई, माध्यमिक शिक्षा एवं लोक निर्माण विभाग, उत्तर प्रदेश शासन। तो दोस्तों इसकी जद में न केवल प्राइमरी एजुकेशन बल्कि माध्यमिक शिक्षा के अलावा तमाम विभाग आ जाते हैं। और यहाँ बात हो रही कि उत्तर प्रदेश सरकार के सरकारी विभागों में समूह खा एवं समूह गा के पदों पर नियुक्ति की नई प्रक्रिया निर्धारित की जा रही है, जिसमें कार्मिक विभाग द्वारा कार्मिकों के मूल्यांकन हेतु पाँच मीजरेबल परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स निर्धारित किए गए हैं। कार्मिक विभाग द्वारा निर्धारित मेजरेबल की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स की प्रति संलग्न कर प्रेषित करते हुए अनुरोध करना है कि कृपया उक्त मेजरेबल की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स यानी एमकेपीआई पर अपना अभिमत दिनांक 29 मई 2020 तक कार्मिक अनुभाग दो, यहाँ पे दोस्तों डेट भी दी गई है, कार्मिक अनुभाग दो को उपलब्ध कराने का कष्ट करें। साथ ही अपने अपने विभाग से संबंधित उक्त के अतिरिक्त पाँच मेजरेबल की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स भी उपलब्ध कराने का कष्ट करें, संलग्न यथोक्त।
अब हम आपको बताएंगे कि वो पांच कौन-कौन से बिंदु हैं। श्री अरविंद मोहन चित्रांशी जी विशेष सचिव कार्मिक विभाग का दोस्तों आदेश है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं परसिस्ट टू में छमाही मूल्यांकन के लिए सामान्य मेजरेबल की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स दिए गए हैं। कोई भी कर्मचारी हो दोस्तों, पहले उसकी उपस्थिति देखी गई है। छः माह कार्य जो वो करेगा सिक्स मंथ पे, तो उपस्थिति पंजिका के आधार पर आनुपातिक अंक दिए जाएंगे। छमाही के पूर्ण कार्य दिवस में उपस्थित होने पर संबंधित नियुक्ति व्यक्ति को हंड्रेड अंक दिए जाएंगे। यानी अगर वो सिक्स मंथ कंटिन्यूअस बिना लीव के रहता है तो उसे हंड्रेड में हंड्रेड अंक दिए जाएंगे। अन्यथा की स्थिति में उपस्थिति के दिनांक दिनों को छमाही में कुल कार्य दिवस के अनुपात में सौ से गुणा करने पर अंक निर्धारण किया जाएगा। कुल मिलाकर के दोस्तों कितना दिन वो उपस्थित रहे हैं और टोटल वर्किंग डेज के बीच में डिवाइड करके मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे तो उनका उपस्थिति का आ जाएगा। अब दूसरा इन्होंने मानक जो रखा है वो कंप्यूटर में दक्षता, टाइप करने की गति और कार्यक्षेत्र की जानकारी। नियुक्ति प्राधिकारी या विभागाध्यक्ष द्वारा पारदर्शी परीक्षा आयोजित कराकर मूल्यांकन किया जाएगा, जिसका अधिकतम अंक सौ होगा। तीसरा, मानक के सापेक्ष किया गया कार्य। संबंधित नियुक्त व्यक्ति द्वारा अपने पास एक डायरी रखी जाएगी जिसमें नियमित रूप से निस्तारण हेतु निर्धारित कार्यों का अंकन किया जाएगा। छमाही निस्तारण के आधार पर आनुपातिक अंक दिए जाएंगे। अधिकतम अंक सौ अंक होगा। उदाहरण स्वरूप यदि प्रतिदिन सात विभागीय पत्र निस्तारित करना निर्धारित किया गया है तो उसके डायरी के आधार पर छमाही कार्य दिवस के कुल निस्तारण के सापेक्ष निम्न प्रकार अंक दिया जा सकता है। निर्धारित कुल छमाही विभागीय पत्रों की संख्या और छमाही कार्य दिवस के आधार पर निस्तारण का लक्ष्य। छह माह में आपने कितने पत्रों का, विभागीय पत्रों का निस्तारण किया और कितना आपका टारगेट था, उसके आधार पर ये आपकी कार्यकुशलता दोस्तों निकल के आ जाएगी। कार्य को कुप्रभावित करने वाली कोई बीमारी या अयोग्यता, अक्सर लोग दोस्तों मेडिकल ले लेते हैं, वो सर्विस बुक में एंट्री हो जाता है, तो ये भी आपकी कार्यक्षमता को दिखाएगा कि आप निर्धारित जो आपका जॉब है उसके डिवोशन के प्रति, उसको कार्य के प्रति आप सक्षम नहीं हैं, आप समय समय पे बीमार हो जाते हैं। तो संबंधित नियुक्त व्यक्ति के कार्य को कुप्रभावित करने वाली कोई बीमारी अथवा अयोग्यता पाए जाने पर 20 अंक आपके कम कर दिए जाएंगे। आगे समयबद्धता अच्छी हो तथा विवाद उत्पन्न करने की टेंडेंसी न हो, समय से कर्मचारी आए, समय से जाए और अपने जिनके बीच में उसे काम करना है वहाँ पे डिस्प्यूट ना पैदा हो उसके माध्यम से तो उसे पूरे अंक मिलेंगे। संबंधित नियुक्त व्यक्ति द्वारा समयबद्धता अच्छी न होने पर छमाही कार्य दिवसों में पालन न करने एवं विवाद उत्पन्न करने की प्रवृत्ति परिलक्षित होने की स्थिति में 20 अंक कम कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों ये टोटल फाइव इंडिकेटर्स हैं जिसको कार्मिक विभाग ने विभिन्न विभागों के लिए जारी किया है। ये उसके अपने इंडिकेटर्स हैं। बा, बात उसने ये भी कहा है कि आप इसी तरीके के अपने विभाग से संबंधित आप अपने फाइव इंडिकेटर्स बना सकते हैं। तो दोस्तों ये नई व्यवस्था, नूतन व्यवस्था उत्तर प्रदेश सरकार लागू करने जा रही है। ये कितनी अच्छी है ये तो समय बताएगा। आप अपने कमेंट के माध्यम से भी यहाँ पे राय रख सकते हैं कि ये व्यवस्था अच्छी होगी या नहीं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, चैनल पे कमेंट करना। लेकिन अगर आप डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.